नमस्का दोस्वागत थापा चैनल पर इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहां पर कॉंग्रेस पार्टी के कारे करताओं में जबर दस्तु साह है भारत बचाओर रेली की तयारी में कारेकरताओं ने जोर सोर से अपना काम करना शुरू कर दिया है और 14 दिसम्मर को दिल्ली के अंदर रामलीला मैदान में कॉंग्रेस पार्टी भारत बचाओ रैली करने वाली है अगर आप भी कॉंग्रेस पार्टी की इस रैली का समर्तन करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करिए लाल बटन दबाईए चैनल को सब्सक्राइब करिए और घंटी को दबाना बहुत जर बार को बयान जारी करते हैं कि रास्टी महा सची प्रेंगा गांधी द्वारा प्रदेश के व्यापक जनहित के मामले को लेकर कारे करताओं को निर्देश दिया गया है कि वहाँ महिलाओ बेटियों के साथ हुए बलतकाल था हत्या के मामले को लेकर और गन्ना किसानों के ब पहुचने वाले हैं और एक और बड़ी खबर लेते हैं जहां पर कॉंग्रेस पार्टी को इस बीच एक बड़ा मुद्दा हाथ लगा है दरसल दोस्तों मोधी सरकार को एक तगड़ा जटका लगा जहां पर लगातार चौथे महीने देश के अंदर महंगाई बढ़ने को लेक जरो के अंदर भी कटावती का रास्ता बंद हो गया है नवंबर 2019 के अंदर खुदरा महंगाई दर में बढ़ा उत्री 5.54 पर पहुच गई है और खुदरा महंगाई का आकड़ा अक्टूवर 2019 के अंदर 4.62 पर था जबकि सितंबर के अंदर 3.99 पर था जो लगाता सरकार की मुष्किले बढ़ा रहा है दरसल दोस्तों सरकार के द्वारा RBI से लिए गए एक लाग 76,000 करोड रुपे को खर्च करके भारत की GDP बढ़ाने की कोशिस भी पूरी तरह से फेल हो गई है और सरकार अगर और ज्यादा खर्च करती है और RBI अगर ब्यास दरों में कटोती करता है तो महंगाई फिर से बढ़ जाईगी और देश की गिरती हुई अर्थवस्ता और बढ़ती हुई महंगाई देश को एक ऐसी इस्तिती में लेकर जा रही है जहांपर महंगाई और विकास की कमी दोनों के साथ सरकार को लड़ाई लड़नी पड़ेगी और साफ तोर पर सर सरकार की लगातार मुस्किले बढ़ रही है और इसी मामले को लेकर कॉंगेस पार्टी ने दिल्ली के अंदर भारत बचाव रैली बुलाई है इसी के साथ एक और बड़ी खबर लेते हैं जहांपर अर्थवस्ता के मोधी सरकार के लिए अर्थवस्ता के अंदर ओध्योगी गुतपादन के मामले को लेकर आई सरकार की ताजा रिपोर्ट में बताये गया है कि चार महिने में लगातार ओध्योगी गुतपादन में गिरावट आई है और सरकार के आवे की पूरी तरह से पोल खुल रही है और एक और बड़ी खबाय जहांपर दोस्तों भारास्टा क के अंदर पंकजा मुंडे ने भारतिय जन्ता पार्टी को लगभग छोड़ दिया है मैं आपको बतादे कि पंकजा मुंडे ने अपने पिता गोपिनात मुंडे के याद में बुलाई गई एक रैली को संबोधित करते वे कहा कि मैं आज से कोर कमेटी के सदसे पद से इस्त चिफा देती हूँ दरसल दोस्तों पंकजा मुंडे के साथ-साथ भारतिय जन्ता पार्टी के कई सारे नेता मौजूद रहे जिन्होंने इसारो इसारो में देवेंद फर्णवीज पर गंभीर आरोप लगाये हैं और पार्टी के अंदर दो अलग-अलग धरे बढ़ते वे विरोध किया था और बाद में उन पर गष्टाचार के भी कई मामले दायर हुए थे और बीजेपी के अंदर अभी भी महरास्टा के अंदर सब कुछ ठीक नहीं दिख रहा है और जल्दी बीजेपी अगर दो अलग-अलग हिस्सों में बढ़ जाए तो इसमें भी कोई आश सबाचनाब के तीसरे चनन के अंदर 17 सीटों पर मतदान पूरा हो गया इन 17 में से 10 सीटे बीजेपी के खाते में थी और इन सभी सीटों पर कॉंग्रेस पर्टी के नेताओं को बड़ी बढ़त मिल सकती है और ऐसे में धारकंड मुक्ती मोर्चा और कॉंग्रेस पर्टी के फेल है अर्थवेस्ता के मोर्चे पर जटका जहेल रही मोधी सरकार पर कॉंग्रेस पर्टी के नेता राहूल गांदी ने एक बार फिर से हमला किया है जारकंड के उदान सभा चुनाब में परचार करने पहुंचे राहूल गांदी ने कहा कि आज देश के अंदर महंगाई बढ़ गई है अर्थवेस्ता नीचे जगई है चली गई है इसी सभा के अंदर राहूल गांदी ने एक फॉर्मिला सोजाया उनने कहा कि देश के अर्थवेस्ता को खड़ा करने के लिए केवल 15 मिनट का समय लगने वाला है राज महल के चुनावी सभा के अंदर राहूल ग और इंडस्ट्री के साथ सभी को रोजगार मिलने सुरू हो जाएंगे और ये पूरा चक्र चालू हो जाएगा और इसी तरह के सुझाब देते हुए अर्थवेस्ता के अंदर नोबल पुरुसकार अभी जीत बनर जी भी दे रहे थे और एक और बड़ी खबर लेते हैं जह के खिलाब चल रहे विरोध पुद्रशन में सामिल हुए हैं वही पर बंगलादेश के विदेश मंतरी अब्दुल मोमेन ने अपना भारत का दौरा भी रद्ध कर दिया है और उन्हों ने कोई कारण नहीं बताया हम आपको बता दे कि हमिस्सा के दौरा बंगलादेश के अ सौ परतिसत हिस्सेदारी बेचने की मंजूरी दे दी है सरकार के एरलाइंस कंपनी एर इंडिया ने केंदिक सरकार अपनी पूरी हिस्सेदारी बेचने वाली है सिविल एवियेशन मिनिस्टर हरदीप सिंग पूरी ने लोग सभा के अंदर एक सवाल का जवाब देते हुए बताया कि एर इंडिया ने भारत सरकार की 100% हिस्सेदारी बेजने को मंजूरी दे दी है वित वर्स 2018-19 के अंदर एर इंडिया को अनुमानित घाटा 8,556 करोड रुपे रह सकता है मंतरी ने बताया कि एवियेशन सेक्टर को बहतर करने के लिए तमाम प्रियास किये जा रहे है एर इंडिया का कुल खर्च और कर्ज 58,000 करोड रुपे है और ऐसे में एर इंडिया ने पिछले वित वर्स में 400 करोड रुपे के ऑपरेटिंग नुकसान धर्ज किया है और सरकार इसको बेचना चाहती है और एक और बड़ी कवा लेते हैं जहांपर आसम के लोगों से पिया ने ने दुमोदी न अपील की तो कॉंग्रेस पाटि ने भी तंज कसा हम आपको बता दे की प्रधान मंत्री ने असम के लोगों से कहा कि उनके संस्कृति की रक्षा की जाएगी उनके साथ कुछ भी गलत नहीं होगा और इसके बाद कॉंग्रेस पार्टी के नेता ने प्रधान मंत्री नेंद मोदी के ट्वीट को लेकर अपना रीट्वीट करते हुए प्रधान मंत्री को कहा कि असम के भाईयों बहनों इस मैसेज को नहीं पढ़ सकते हैं क्योंकि प्रधान मंत्री को कॉंग्रेस पार्टी या प्रिस्थितियों को लेकरिवे के लिए चुनौतिया खड़ी हो सकती है बैंकों को चुनौतियों का सामना करने के लिए तयार रहना चाहिए। इतना ही नहीं दास ने यहां भी कहा कि भारत के बैंकिंगी सेक्टर में मजबूत हो रही बैंकिंग सेक्टर की इस्थिति उन्होंने आगे कहा कि बैंकिंग सेक्टर की स्थिति मजबूत हो रही है VATAC के दौरान इस्टेटस को लेकर भी जर्चा हुई है मामलाओं को निप्टाने के लिए भी कास ने बैंकों के साथ बाचीत की है और आपसी तालमेल बढ़ाने के रे कहा है RBI ने GDP का अनुमान पिछले दिनों घटा दिया था इससे पहले 5 दिसंबर 2019 को भार्चे रिजर बैंक ने GDP का अनुमान घटाया था गेंद्रिय बैंक के अनुसार 2019-20 के अंदर GDP और ज्यादा गिरावट के साथ 6.1% पर गिर कर 5% पर आ सकती है इसके साथी अर्थवस्ता को जटका लग सकता है 4.5% की भारत की GDP रहने को लेकर भी कयास लगाए जा रहे हैं और एक बात तैया है कि बैंकों पर भी इसका तिरिक्त प्रेशर पड़ेगा और ऐसे में दोस्तों एक और बड़ी ख़बर लेते हैं जहांपर महरास्टा के राज्य मंत्री ने लोगों को आस्वासन देते वे कहा है कि रिजर्ब बैंक के सामने सिर्फ सेना और उद्व ठागरे की सरकार मुद्दे को उठाने वाली है दरसल दोस्तों PMC घोटाले मामले को लेकर बैंक के जमाक करताओ के चिंता को लेकर ये बड़ी ख़बर आई है जहाँ पर सिर्फ सेना प्रमुक उद्व ठागरे की सरकार की और से मंत्री ने कहा है कि आब वा इस मामले को लेकर RBI के सामने मुद्दे को आगे रखेंगे और जल से जल इन सबी लोगों के पैसे वापस कराने की पूरी कोसिस की जाएगी एक और बड़ी ख़बर है जहाँ पर जेडियू में बढ़ रहा है मतभेद अब NRC के मामले को लेकर विरोध कर रहे हैं प्रसांत की सोर हम आपको बता दे कि CAB के जनता दल यूनाइटेड में मतभेद बढ़ा है पार्टी के उपाद्यक्स प्रसांत की सोर ने विरोध जताया है नागरिता संसोधन विधैक पर जेडियू में मतभेद बढ़ता जा रहा है J.U.K. संसत के दोनों सदनों में नागिता बिल का समतन करने को लेकर पार्टी के रास्टी उपाजेक्स परसांत की सोर ने विरोत किया है परसांत की सोर ने गुरुबार को ट्वीट करते वे नागिता संसोदन विधैक और नेस्नल रेजिस्टर आप सिटीजन का विरोध किया है और उन्हें संकेत दे दिये हैं कि किस सरा से राजनीती में बिहार के सिटीजन सी पाइंड बिल को लेकर और भी आगे मुद्दे बढ़ते वे दिखाई देंगे और एक और बड़ी खबर लेते हैं जहां पर दोस्तो जारकंड के विदान सबा चुनाब में रगवर्दास सरकार को चुनाथी देने वाले भारते जन्ता पाटे की वरिष्ट नेता सर्यू रॉय ने राजपाल से मुलाकात की है और अपना इस्तीफा सौब दिया है हम आपको बता दे कि अभी चुनाब का दिन चल रहे हैं और ऐसे में सरकार अभी भी बनी हुई है कियर्टेकर सरकार के रूप में और ऐसे में सर्यू रॉय मंतरी के रूप में काम कर रहे थे जो अपने पद पर बने हुए थे लेकिन उन्होंने राजपाल के सामने जाकर अपने इस्तीफे का पेसकस की है और आप वह मंतरी नहीं रहेंगे हम आपको बता दे कि उन्होंने रगवरदास के खिलाब चुनाब लड़ने का एलान कर दिया है और संकेत दे दिये हैं कि आगे आने वाले दिन के अंदर जहारकंड की राजमिती कैसे रहने वाली है आपको एक खबर कैसी लगी लाल बेटन दबाईए चैनल के सब्सक्राइब कर ये घंटी को दबाईए हमार सत लगातार बने रही हैं आपको सारी अपडेट देते रहेंगे और एक और बड़ी खबर है जहां पर दोस्तों